आज इतिहास के पाठ आठ से बीस objective question है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो शुरू करते हैं। एक, मुगल काल में सिंचाई का साधन क्या था? ए कुआं, बी तालाब, सी नहर, डी इनमें सभी। सही उत्तर है डी इनमें सभी। दो, सोलहवीं सत्रहवीं सदी के दौरान हिंदुस्तान में करीब कितनी फीसदी लोग गांव में रहते थे? ए पचहत्तर फीसदी, बी अस्सी फीसदी, सी पिचासी फीसदी, डी नब्बे फीसदी। सही उत्तर है सी पिचासी फीसदी। तीन, इतिहासकार अबुल फजल किस सम्राट का दरबारी था? A Akbar, B Babur, C Shahjahan, D Jahangir. सही उत्तर है ए अकबर। चार, आईन अकबरी के लेखक कौन हैं? A Badaun, B Akbar, C Abul Fazl, D Faizi. सही उत्तर है सी अबुल फजल। पाँच, बाबरनामा के अनुसार रहत द्वारा सिंचाई कहाँ की जाती थी? ए आगरा में, बी लखनऊ में, सी लाहौर में, डी बलूचिस्तान में। सही उत्तर है सी लाहौर में। छः, रैयत किसे कहा जाता है? ए व्यापारियों को, बी दस्तकारों को, सी जमींदारों को, डी किसानों को। सही उत्तर है डी किसानों को। सात, तंबाकू का पौधा किस सदी के शुरुआती वर्ष में उत्तर भारत लाया गया? ए पंद्रहवीं सदी, बी सत्रहवीं सदी, सी उन्नीसवीं सदी, डी बीसवीं सदी। सही उत्तर है बी सत्रहवीं सदी। आठ, मध्य भारत और दक्कनी पठार की जमीन पर कौन सा फसल उगाया जाता है? ए कपास, बी गन्ना, सी सरसों, डी बाजरा। सही उत्तर है ए कपास। नौ, अकबरनामा की रचना किसने की थी? ए अमीर खुसरो ने, बी अलबरूनी ने, सी इब्न बतूता ने, डी अबुल फजल। सही उत्तर है डी अबुल फजल। दस, सोलहवीं सदी में भारतीय गांव में जो अनेक बाहरी ताकतें दाखिल हुई थी। ए मुगल राज्य, बी मुद्रा और बाजार, सी व्यापार, डी इनमें सभी। सही उत्तर है डी इनमें सभी। ग्यारह, मुगल काल में भारत में सबसे ज्यादा उगाई जाने वाले फसलें थी। ए चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा आदि, बी चाय, कॉफी, नील आदि, सी तिलहन, दाल, अफीम आदि, डी कोई नहीं। सही उत्तर है ए चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा आदि। बारह, भुखमरी और महामारी के बावजूद 1600 से 1700 के बीच भारत की आबादी करीब हो गई थी। ए एक करोड़, बी पाँच करोड़, सी तीन करोड़, डी सात करोड़। सही उत्तर है बी पाँच करोड़। तेरह, रबी फसल किस ऋतु में होती है? ए बसंत ऋतु, बी ग्रीष्म ऋतु, सी वर्षा ऋतु, डी पतझड़।
सही उत्तर है ए बसंत ऋतु। चौदह। भारत में सत्रहवीं सदी में जो भी फसल के रूप में अफ्रीका और स्पेन के रास्ते आई थी उनका नाम था। ए मक्का, बी गेहूं, सी चावल, डी कपास। सही उत्तर है ए मक्का। पंद्रह। पंचायत का सरदार एक मुखिया होता है जिसे कहते थे। ए मुकद्दम या मुखिया, बी अमिल या अमीर, सी चौधरी या सरपंच, डी पांच या पितामह। सही उत्तर है ए मुकद्दम या मुखिया। सोलह। तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? A Akbar, B Babur, C Jahangir, D Shahjahan. सही उत्तर है सी जहांगीर। सत्रह। भारत में तंबाकू का पौधा लाया गया। ए अंग्रेजों द्वारा इंग्लैंड से, बी हूनों द्वारा, सी पुर्तगालियों द्वारा पुर्तगाल से, डी अरबों द्वारा। सही उत्तर है सी पुर्तगालियों द्वारा पुर्तगाल से। अठारह। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? A Birbal, B Mansingh, C Todarmal, D Abul Fazl. सही उत्तर है सी टोडरमल। उन्नीस। तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? A Jahangir, B Shahjahan, C Akbar, D Babur. सही उत्तर है सी अकबर। बीस। आईने अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? ए दो भागों में, बी पांच भागों में, सी चार भागों में, डी छह भागों में। सही उत्तर है सी चार भागों में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।